बात करने जा रहे हैं pair of linear equations in two variable. पहले तो इसका मतलब समझ लें। देखो, लीनियर का मतलब क्या होता है कि जो भी हम इक्वेशन लिखेंगे, इक्वेशन बोले तो इक्वलिटी जिसमें होती, जिसमें इक्वल का साइन लगा होता है, जो भी इक्वेशन लिखेंगे उसमें एक्स वाई या जेड जो भी होगा वो लीनियर होना चाहिए। लीनियर बोले तो उसकी डिग्री वन होनी चाहिए, पहली चीज। तो लीनियर का मतलब समझ में आ गया। लीनियर का मतलब होता है कि एक्स वाई में अगर कोई इक्वेशन है तो उसकी डिग्री क्या होनी चाहिए, वन होनी चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार से इक्वेशन अगर कोई लिखा हो, जैसे क्वेश्चन लिखा हो three x plus two y, अब इक्वल टू फोर लिखे या plus four equal to zero करिए। अब साफ साफ दिख रहा है यहां पर वेरिएबल कौन है, एक्स और वाई वेरिएबल है। इसकी डिग्री क्या है, दोनों की डिग्री क्या है, वन है। तो ये लीनियर, ये लीनियर हो गया, पहले बात तो लीनियर हो गया, क्योंकि बीच में इक्वल का साइन लगा हुआ है तो ये इक्वेशन हो गया, ठीक है। और चूंकि दो वेरिएबल हैं इसलिए इसको हम कहते हैं linear equations in two variable. अब हमको दोनों को सॉल्व करना है। सॉल्व करना है मतलब दोनों को सॉल्व करके हमें एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। देखिए एक्चुअली लीनियर का मतलब होता है, अगर मैं ग्राफ खींचूं इसका तो ग्राफ में आपको किस प्रकार का शेप मिलेगा, ग्राफ में इसका ग्राफ कैसा मिलेगा, ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन मिलेगी, ठीक है। तो अब प्रॉब्लम यह है, देखो ध्यान से, दो स्ट्रेट लाइन ऐसे भी हो सकती हैं, नहीं हो सकती हैं, दो स्ट्रेट लाइन ऐसी भी हो सकती हैं और दो स्ट्रेट लाइन ऐसी भी हो सकती हैं एक दूसरे के ऊपर, नहीं हो सकती हैं। तो ये इंटरसेक्ट भी कर सकती हैं, पैरेलल होने का मतलब होता है इंटरसेक्ट नहीं भी कर सकती हैं, और एक दूसरे के ऊपर लाई कर रही हैं। तो अगर मैं कहूं कि ये दोनों एक दूसरे के ऊपर लाई कर, ओवरलैप कर रही हैं, कितने पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही हैं, इनफाइनाइटली मैनी पॉइंट्स। यानी कि अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करता हूं, अगर दो इक्वेशन हम देते हैं और दोनों को सॉल्व करके एक पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिलता है, तो आप कहेंगे एक एक्स की वैल्यू मिल रही है और एक वाई की वैल्यू मिल रही है, ठीक है। अगर दोनों पैरेलल लाइन मिलती हैं तो हम कहेंगे भाई ये दोनों इंटरसेक्ट करेंगे नहीं, तो नो सोल्यूशन, कोई सोल्यूशन उसका नहीं है, और इसमें मैनी सोल्यूशन होगा, ठीक है। तो पहले तो टेस्टिंग कैसे करें हम, तो वो टेस्टिंग करने का तरीका देखिए ध्यान से, कैसे टेस्ट करेंगे कि दोनों जो पेयर्स हैं इससे सोल्यूशन मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे। देखो ध्यान से, अगर हमारे पास इक्वेशन दिखा हुआ है a one x plus b one y plus c one is equal to zero, और दूसरी इक्वेशन है a two x plus b two y plus c two is equal to zero. अगर दो ऐसी इक्वेशंस लिखी हुई हैं, देखिए ध्यान से, सबसे पहला पार्ट आप क्या करेंगे, A one upon A two निकालेंगे, यानी कि x के दोनों के coefficients का रेशियो निकालेंगे, B one upon B two निकालेंगे। अच्छा, अब आप कहेंगे साहब कांस्टेंट इधर लिखें या इधर लिखें, तो किसी तरफ लिखें, लेकिन दोनों में एक साइड लिखें, मतलब या तो दोनों के कांस्टेंट उधर हो या इधर हो, बस दोनों ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। और फिर C one upon C two निकलिए। अगर, अगर ऐसा हो जाए A one upon A two is not equal to B one upon B two, अगर ऐसा हो जाए कि दोनों के रेशियोज इक्वल नहीं हैं, then equations are consistent. क्या कहेंगे, ये इक्वेशन जो है वो कंसिस्टेंट हैं। कंसिस्टेंट का मतलब जानते हैं, मतलब ये हुआ कि हम आपकी हेल्प से कोई काम कर सकते हैं, यानी दोनों एक दूसरे की हेल्प से एक्स और वाई की वैल्यू निकाल सकते हैं, दोनों एक दूसरे के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं, तो हम कहेंगे दोनों कैसे हैं, कंसिस्टेंट है, ठीक है। एंड अच्छा एक second, and have one solution. One solution बोले तो एक एक्स की वैल्यू और एक वाई की वैल्यू, यानी अगर मैं ग्राफ खींचूंगा तो इन दोनों का ग्राफ आपको ऐसे मिलेगा, they will be the intersecting line, यानी दोनों एक पॉइंट पे कट करेंगी और जहां पे कट करेंगी वहां जो भी पॉइंट आएगा वो मान लीजिए एक्स वन वाई वन आ गया, तो यही आपकी एक्स की वैल्यू होंगी, एक्स की वैल्यू एक्स वन होगी और वाई की वैल्यू वाई वन होगी। पहली बात समझ में आई? आपको चेक करना है कि दोनों इक्वेशंस कैसी हैं, कंसिस्टेंट है। कंसिस्टेंट का मतलब होता है दोनों एक दूसरे के लिए हेल्पफुल हैं और दोनों एक दूसरे की मदद से एक्स और वाई की वैल्यू निकाल सकते हैं। समझ में आ रही पार्थ साहब? अच्छा दूसरी बात देखिए, अब अगर हम कहें कि if A one upon A two is equal to B one upon B two, दोनों इक्वल है लेकिन C one upon C two equal नहीं है, तो इसका मतलब हुआ कि ये पैरेलल लाइंस मिलेंगी आपको। कैसी लाइन मिलेंगी? पैरेलल लाइंस मिलेंगी। क्या एक दूसरे की मदद करेंगी वैल्यू निकालने में? क्या एक दूसरे की मदद करेंगी वैल्यू निकालने में? नहीं, क्योंकि पैरेलल लाइन कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती। तो हम क्या कहेंगे, equations are inconsistent. Inconsistent मतलब ये कंसिस्ट नहीं करती, एक दूसरे की मदद नहीं करती, एक्स और वाई की वैल्यू नहीं निकालती हैं। एंड नो सोल्यूशन, इसमें कोई सोल्यूशन आपको नहीं मिलेगा। नो सोल्यूशन बोले तो we get the parallel lines, ये पैरेलल लाइंस मिलेंगी, ये कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करेंगी।
ये चेक करने का तरीका होता है। सॉल्व करने के पहले मुझे चेक करना पड़ेगा कि ये सोल्यूशन पॉसिबल है कि नहीं है। भाई जैसे दो इक्वेशंस दे दिए हमने, हमने कहा बताइए कि एक्स और वाई की वैल्यू कितनी होंगी, और पता चला एक भी वैल्यू मिलनी नहीं है आपको, तो पहले आप चेक कर लीजिए। अच्छा, तीसरी बात, अगर A one upon A two और B one upon B two same है और C one upon C two भी सेम है, तो यानी ये आपकी कॉन्सिडेंटल लाइन होंगी। कोइंसिडेंटल लाइन मतलब कोइंसिडेंटल मतलब एक दूसरे के ऊपर लाई करती हैं, ओवरलैप कर जाती हैं, तो कितने सोल्यूशन होंगे? मैनी सोल्यूशन। हाँ, अब देखिए हेल्प तो कर रही है दोनों को, भयंकर हेल्प कर रही है, तो कंसिस्टेंट होंगे, कंसिस्टेंट होगा सोल्यूशन कैसा होगा? कंसिस्टेंट होगा and have many solution, have many infinitely many solution, infinite solution, infinitely many solution, many solution. भाई मैं अगर आपसे कहूं कि दोनों लाइन एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कर रही हैं तो कितने पॉइंट पे कट कर रही हैं, तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे मैनी पॉइंट पे कट कर रही हैं, बहुत पॉइंट पे कट कर रही हैं। तो समझ में आई बात कि कैसे आप चेक करोगे कि दो इक्वेशन सॉल्व किए जा सकते हैं या नहीं किया जा सकते हैं। किए जा सकते हैं तो एक्स और वाई की वैल्यू कितनी निकल सकती है, ठीक है। इसको नोट करिए जरा और थोड़ा मेमोराइज कर लीजिए कि हाँ बताएं। आप जब इसका ग्राफ ड्रॉ करेंगे, जब भाई ये पैरेलल लाइंस नहीं है, इनका कोफिशिएंट इक्वल ना होना मतलब ये they are not parallel lines, ये पैरेलल लाइंस नहीं है। पैरेलल समझ समझ में आई बात नहीं आई, अलग अलग लाइंस हैं। जब पैरेलल नहीं है तो अगर दो लाइन ड्रा करोगे तो कहीं ना कहीं लंदन में, अमेरिका में जाके इंटरसेक्ट करेंगी, तो जहां भी मिलेंगी जाकर के वहां पर एक वैल्यू एक्स की देंगी। अच्छा, दो लाइनें अगर इंटरसेक्ट कर रही हैं तो एक से अधिक पॉइंट पे तो इंटरसेक्ट नहीं कर सकती if they are not parallel, ठीक है। अच्छा, अगर वो पैरेलल है तो पैरेलल तो कभी इंटरसेक्ट करती ही नहीं, छोड़ ही दीजिए, ठीक है। अगर ओवरलैप कर रही है, एक दूसरे के ऊपर लाई कर रही है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब मैनी सोल्यूशन है, इनफाइनाइट पॉइंट्स पे वो लगभग सेम है, सेम ही कह दीजिए उनको, ठीक है। तो ये आपके पहले पॉइंट्स हो गए। अब इन्हें ग्राफ की मदद से तो आपको खुद ही बनाना पड़ेगा, एक दिन ग्राफ लेके बैठ जाइएगा, हम बता देंगे ग्राफ कैसे ड्रॉ किया जाएगा, ठीक है। पॉइंट्स आपको बनाने पड़ेंगे क्योंकि ग्राफ बोर्ड पे ड्रॉ करना संभव तो है लेकिन एग्जैक्ट पॉइंट नहीं मिल पाएंगे, ठीक है। तो जिस टर्न पे हम कहेंगे उस टर्न पे ग्राफ लेके बैठेंगे आप, हम यहां पॉइंट्स बनाएंगे, आप वहां पर ड्रॉ करेंगे, ठीक है। देखिए नोट कर लिया इसको।
हाँ, अब हम बात करने जा रहे हैं इन इक्वेशंस को सॉल्व करने की। तो एक तो ग्राफिकल मेथड होता है। अब ग्राफिकल मेथड तो ग्राफ लेके आपको बैठना पड़ेगा, वो पहले से हम बता देंगे आपको। दूसरा मेथड ये है, तीन मेथड है। एक होता है method of elimination by substitution, यानी इन्हें सॉल्व करने का मेथड एक है method of elimination by substitution. नाम से लग रहा बड़ा हाईटेक नाम है कि किसी मतलब बड़ा विदेश से नाम आया है, ऐसा नहीं है, अभी हम बताएंगे। दूसरा है method of elimination by equating the coefficients. दूसरा मेथड है method of elimination by equating the coefficients, by equating the coefficients. और तीसरा है आपका cross multiplication method, cross multiplication method. तो तीन मेथड से हम इक्वेशंस को सॉल्व करना सिखाएंगे। देखिए, ए, कर रखा है, कैसे सॉल्व किया आपने? हम्म, हाँ, मतलब एक से हम y निकाल लेंगे, तो जब y निकाल लिया तो हमने क्या किया, दूसरे में y को गायब कर दिया, इसलिए वर्ड आया एलिमिनेशन। ठीक है भाई, पहले से y निकाला और दूसरे में y रख दिया, तो दूसरे में y रखा है इसलिए नाम दिया गया सब्स्टिट्यूशन, और y जब रख दिया है तो यानी y को एलिमिनेट कर दिया है, गायब कर दिया है, इसीलिए दिया गया एलिमिनेशन। ठीक है, तो पहले तो पहला मेथड हम देखते हैं, फिर सेकंड मेथड बताते हैं। तो पहला मेथड हम बताते हैं method of elimination by substitution. जैसे हम कोई क्वेश्चन ले लें अपने तरीके का, कोई भी क्वेश्चन आप ले लीजिएगा। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, three x minus five y, three x minus five y is equal to minus one and x minus y is equal to minus one. देखिए, अगर मुझसे ये कहते कि पहले चेक करिए कि solution is possible और not, if possible then solve it. देखिए ध्यान से, पहले तो आपको पॉसिबिलिटी चेक करनी पड़ेगी, क्योंकि जो कंपटीशन होते हैं उनमें यही गड़बड़ कर देते हैं, उन्हें मालूम है सोल्यूशन नहीं निकलने वाला है, लेकिन सामने वाले ने क्या किया, निकाल दिया सोल्यूशन। देखो ध्यान से, यहां पर ए वन क्या है, एक्स का कोएफिशिएंट थ्री है, यहां वन है। तो आपने पहले क्या किया, यहां पर पहले आपने थ्री अपान वन निकाला है ना, y का कोएफिशिएंट क्या है, minus five upon minus one निकाला। तो पहले देख रहे हैं ये इक्वल आपस में नहीं है, आप क्या देख रहे हैं यहां पर कि A one upon A two is not equal to B one upon B two, तो यानी ये एक दूसरे की मदद करेंगे x और y की वैल्यू निकालने में। जब मदद करते हैं तो कहते हैं ये एक दूसरे पे कंसिस्ट करते हैं, कंसिस्टेंट है। So solution is consistent. Solution कैसा होगा, कंसिस्टेंट होगा और यूनिक सोल्यूशन होगा। समझ में आ रही बात, लैंग्वेज समझ में आ रही है? It is, it is consistent, आप लिखेंगे इट इज कंसिस्टेंट. कंसिस्टेंट का मतलब समझ में आ रहा है मैथमेटिक्स की भाषा में, and have unique solution. Unique का मतलब, यूनिक सोल्यूशन का मतलब होता है एक सोल्यूशन। अब हमें सॉल्व करने का जो तरीका एडॉप्ट करना है, हमसे कह रखा है उन्होंने कि मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन। तो आप किसी इक्वेशन को लीजिए, अब इक्वेशन टू ले लीजिए, थोड़ा सस्ता इक्वेशन है। बाई इक्वेशन टू देखो x minus y is equal to minus one है, तो यहां से y x की वैल्यू क्या निकलेगी, y माइनस वन निकलेगी। देखो माइनस का y जाके प्लस हो गया है और उधर माइनस वन पहले से था, इसलिए उसका साइन चेंज नहीं होगा। अब इस x की वैल्यू उठाइए और इक्वेशन नंबर वन में रख दीजिएगा। Putting the value of x, putting x in equation one. देखो जहां से x निकालेंगे उसमें नहीं रखेंगे आप, जिससे निकालेंगे अदर में रखेंगे। तो देखिए आप जब रखो यहां पर क्या आएगा, थ्री, x की वैल्यू आएगी y minus one minus five y is equal to minus one. आपने क्या किया है, ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दी है। तो देखिए वर्ड देखिएगा, इसलिए यहां लिखा है सब्स्टिट्यूशन। ये जो पुटिंग वर्ड हम लिखते हैं ना, पुटिंग वर्ड राइट है रॉन्ग है, क्योंकि मैथमेटिक्स में थोड़ी बहुत रॉन्ग इंग्लिश चलती है इसलिए लिख देते हैं, थोड़ा सस्ता पड़ता है वर्ड, वरना रॉन्ग वर्ड है। क्यों रॉन्ग है? पुटिंग का मतलब होता है कि ब्लेड से पार्ट ऐसे उठा लो और वहां रख दो, यहां से गायब कर दो, ठीक है। लेकिन ऐसा होता नहीं, इसलिए जहां पुटिंग लिखें वहां आप सब्स्टिट्यूशन समझें, वरना ये मेथड आप पुटिंग नहीं होता, एलिमिनेशन बाय पुटिंग। जरा वैल्यू सॉल्व करो इसको। हाँ मतलब वही होता है, लेकिन बहुत लोग होते हैं ना वो इंग्लिश की मीन मेक नहीं आए, बोले क्या टीचर पढ़ाता है उसको तो इंग्लिश ही नहीं आती। अपने कैमरे को थोड़ा नीचे करो, आप बहुत नीचे हैं, हल्का सा, बस बस ठीक। स्टैंड बनाने का बढ़िया तरीका हम बता दें आपको।
हाँ, एक तो सेल्फी स्टैंड पे आप लगा सकते हैं इसको। दूसरा तरीका मैं बता देता हूँ, जहाँ पे आप इसको लिए होंगे, इसका, इसका बॉक्स है आपके पास, उस बॉक्स के बीच में रख लीजिए और कैमरे का पार्ट काट दीजिए और ऐसे रख लीजिए, आ जाएगा। ये होता है मेथड, क्या कहते हैं इसको, जुगाड़ मेथड। अच्छा, अब जरा इसे सॉल्व किया जाए। ब्रैकेट खोलिए, क्या आएगा? यह आएगा three y minus three minus five y is equal to minus one. Algebra आपको आती होगी, three y minus five y बोले तो माइनस का two y is equal to minus one, minus three जाएगा प्लस का हो जाएगा, तो minus two y is equal to two, y की वैल्यू आ गई माइनस वन, वाई की वैल्यू निकल आई। अब देखिए, कोशिश ये करिएगा y जिस इक्वेशन से निकला है उसमें y मत रखिएगा x निकालने के लिए, रख सकते हो, ये गलत नहीं है, निकल आएगा। तो आप लिखेंगे putting y is equal to minus one, putting y is equal to minus one in equation two रख दीजिएगा। टू यहां पे मैं सॉल्व करने जा रहा हूं। टू क्या है, x minus y is equal to minus one, y की वैल्यू माइनस वन है तो x minus minus one is equal to minus one, x plus one is equal to minus one, x is equal to minus one minus one, x is equal to minus two. ये x और y की वैल्यू है, ये सही है या गलत है इसका वेरिफिकेशन करना आपको मालूम है। x और y की वैल्यू उठाइए और यहां पे रख दीजिए, अगर ये सेटिस्फाई कर जाती हैं तो दिस इज करेक्ट। ठीक है, ये आपका हो गया मेथड बाय सब्स्टिट्यूशन। एक आध और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे हम। नोट हो गया अच्छा, आपका? पार्थ नोट कर लिया? ओके। देखिए एक और कोई क्वेश्चन उठाते हैं। मेथड सभी क्वेश्चंस के सेम है, थोड़ा बहुत डिफर हो सकता है। लिखिए two x plus three y is equal to nine, two x plus three y is equal to nine और three x plus four y is equal to five, three x plus four y is equal to five, two. इसको भी आप method of elimination by substitution, substitution method से सॉल्व करना है। कैलकुलेशन गड़बड़ नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिएगा।
तो हम पहले पहला इक्वेशन लेते हैं बाई इक्वेशन वन। अब चाहे वहाँ से x निकालो चाहे y निकालो, आपकी मर्जी। Two x plus three y is equal to nine, तो यहाँ से two x is equal to आएगा नाइन माइनस थ्री वाई, तो x की वैल्यू जो आएगी वो आएगी nine minus three y upon two. ये x निकल आया। इस x को आपने देखो निकाला कहाँ से है, वन से निकाला है, तो आप इस x की वैल्यू वन में नहीं रखेंगे, ध्यान रखिएगा, वहाँ से कुछ नहीं मिलेगा आपको। Putting this value in equation number two, putting this value this x in equation two, two में रखते हैं। टू क्या है आपका, three x plus four y is equal to five, तो यहाँ पर आएगा थ्री, एक्स की वैल्यू क्या आएगी, nine minus three y upon two plus four y is equal to five. जरा इसे थोड़ा सा सॉल्व करें। ब्रैकेट खोलना आपको आता है, यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई मत कर देना उठा करके, बहुत लोग गलती कर देते हैं। ऊपर ऊपर का मल्टीप्लाई होगा तो थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन आएगा, minus nine y upon two हमने एलसीएम ले रखा है, तो यहाँ हो जाएगा प्लस का eight y is equal to five. ये जब सॉल्व करेंगे तो आएगा twenty seven minus y, cross multiply करेंगे तो ये टेन हो जाएगा, वाई उधर ले जाओ टेन इधर ले आओ, तो twenty seven minus ten is equal to y, value of y will be seventeen. This is the value of y. आपने y किस इक्वेशन से निकाला है, फर्स्ट से निकाला है, तो आप सॉरी सेकंड से निकाला, सेकंड से निकाला है, तो ये y उठा के क्वेश्चन नंबर वन में रख दो। Putting y is equal to seventeen in equation one, तो क्या हो जाएगा, two x plus three y is equal to nine, तो two x plus three y seventeen is equal to nine, तो आएगा टू एक्स सेवनटीन थ्री जा कितना होता है fifty one is equal to nine, तो two x is equal to nine minus fifty one कितना आएगा, माइनस फोर्टी टू, तो this is a two x, x will be minus twenty one, तो this is the value of x. हाँ हाँ सेकंड में डाल दो, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, जो हाँ हाँ ये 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 कोई दिक्कत नहीं, वो तो वहीं से निकाला है ना आपने, वो फर्स्ट में ही डाली है आपने, वैल्यू पहले निकाल रख दी तो बात वही हुई जा करके ना।
तो या लिख सकते हैं as x is equal to this, so करके कर दो, क्योंकि एक्स के लिए ये है इसलिए आप रख सकते हैं, वो बात वही है, वो तो फर्स्ट में ही हम डाल रहे हैं उसको, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, method of elimination by substitution, यानी हमने एक वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करके एक्स को रख करके सामने वाले से एक्स गायब कर दिया है, इसलिए इसका नाम दिया गया है मेथड ऑफ substitution. दूसरा मेथड ये है method of elimination by equating the coefficients. अगला मेथड लिखिएगा, एलिमिनेशन वहां भी करना, गायब करना है, elimination by equating the coefficients है, by equating the coefficients. जरा एक बात ध्यान से समझ लें, सावधान, अगर ये फाइव है और ये माइनस फाइव है तो दोनों कट के जीरो आ जाएंगे, या मैं कहूं ये फाइव है और ये माइनस फाइव है, दोनों को ऐड कर देंगे तो जीरो आ जाएगा। मैं कहूं ये माइनस फाइव है, ये माइनस फाइव है, तो दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तब जीरो आएगा। हम कहेंगे ये फाइव है, ये फाइव है, प्लस का ये प्लस का, दोनों को माइनस करेंगे तब जीरो आएगा। सही कह रहा हूं मैं? यानी अगर सेम साइन है तो वो दोनों सब्ट्रैक्शन करने पर जीरो आएंगे। अगर दो नंबर सेम नंबर हैं और दोनों के सेम साइन है, दोनों नेगेटिव हैं, दोनों पॉजिटिव हैं, तो दोनों को सब्ट्रैक्शन करने से वो कटेंगे। और दोनों डिफरेंट साइन हैं, एक प्लस में एक माइनस में, तो दोनों को एडिशन करने पे ही कट जाएंगे, जीरो आ जाएगा। समझ में आ रही बात? हाँ, इसको हम ऊपर नीचे ले सकते हैं, ये फाइव ऊपर ये फाइव नीचे, दोनों को सब्ट्रैक्ट किया। अच्छा, सब्ट्रैक्ट करने से साइन चेंज हो जाता है, आप जानते हैं। अगर सब्ट्रैक्शन का साइन लगा रहे हो तो इसका मतलब ये जो ब्रैकेट खोलोगे तो इस वाले बाद वाले का साइन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा ना। तो सब्ट्रैक्शन करने से साइन चेंज हो जाते हैं, ठीक है। और दो डिफरेंट साइन के अगर हैं और एडिशन करते हो तो साइन नहीं चेंज होते, ठीक है। अब जरा देखिए मेथड क्या होता है। हम, हमने कहा भाई कोफिशिएंट इक्वेट करने हैं आपको, ये सेकंड मेथड हम बताने जा रहे हैं। सेकंड मेथड, दो मेथड क्वेश्चन आज डिस्कस करेंगे और इसके क्वेश्चन घर पे प्रैक्टिस कर लेना। मेथड कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एक शॉर्ट तरीका भी हम बता देंगे कैसे आप जानेंगे क्या सोल्यूशन इसका होगा। देखिए जैसे एक क्वेश्चन है three x plus two y is equal to eleven, three x plus two y is equal to eleven और two x plus three y, two x plus three y is equal to four.
भाई दो नंबर्स कैंसिल तभी हो सकते हैं दो, जब दोनों एक तो सेम हो और दोनों के साइन डिफरेंट हो या डिफरेंट हम कर देंगे। देखिए यहां पर मैं x की अगर बात करूं तो यहां x थ्री एक्स है, यहां टू एक्स है, तो दोनों के कोफिशिएंट से इक्वेट करना होता है। अब देखिए यहां पर कोफिशिएंट थ्री है, यहां कोफिशिएंट टू है, दोनों को कैसे इक्वल करेंगे? क्योंकि दोनों में कोई चीज कॉमन नहीं है, दोनों का सी एफ वन है, तो पहली इक्वेशन में हम मल्टीप्लाई टू से कर दें तो ये सिक्स बन जाएगा, मैं एक्स की केवल बात कर रहा हूं, और दूसरे में मल्टीप्लाई थ्री से कर दें तो ये सिक्स बन जाएगा, सही कह रहा हूं मैं। तो आप क्या कहेंगे कि multiplying equation one by two, multiplying equation one by two and equation two by three. अब मल्टीप्लाई किया हमने तो ये क्या बन गया, ये बन गया six x plus four y is equal to twenty two. जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आप हर नंबर को मल्टीप्लाई करोगे, क्योंकि आप पूरे इक्वेशन को ब्रैकेट में लिख करके बाहर मल्टीप्लाई का साइन लगा रहे हैं आप। और ये हो जाएगा six x plus nine y is equal to twelve. अब चाहो तो इक्वेशन डाल दो या इसी को सॉल्व कर दो, जरा ऊपर नीचे लिख दिया आपने। जरा देखिए यहां कौन से दो नंबर सेम हैं, दोनों सिक्स एक्स दोनों सेम है ना, दोनों के साइन सेम है कि अलग अलग हैं? दोनों को ऐड करेंगे कट जाएंगे, क्या करना पड़ेगा हैं? तो हम सब्ट्रैक्शन करेंगे, हम यहां पर सब्ट्रैक्शन लिखेंगे। सब्ट्रैक्शन से साइन ऊपर वाले का बदलेगा नीचे वाले का बदलेगा, जो बाद में लिखा गया है। तो ये पॉजिटिव था ये निगेटिव हो गया, ये पॉजिटिव था ये निगेटिव हो गया, ये पॉजिटिव था ये निगेटिव हो गया, ठीक है। अब देखिए ये दोनों कैंसिल हो गए, अब ये प्लस का फोर वाई है, ये माइनस का नाइन वाई है, तो प्लस का फोर वाई माइनस का नाइन वाई क्या हो जाएगा, माइनस का five y is equal to ये क्या आएगा, प्लस का टेन आएगा ना, तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस का टू। अब इस y को उठाओ और आपकी मर्जी किसी क्वेश्चन में रख दो, putting the value of y in equation one, one में रख देते हैं, तो क्या आएगा, three x plus two y है minus two is equal to eleven, तो three x minus four is equal to minus eleven, तो three x is equal to fifteen, x is equal to fifteen by three बोले तो फाइव, तो x की वैल्यू आ गई फाइव।
देखिए अब मान लीजिए आप इसको एग्जाम में कर रहे हैं तब तो पूरा करना पड़ेगा। अब कोई कंपटीशन आपको आ गया, हमने ये दो ही क्वेश्चन दे दिए और यहाँ पर मैंने ऑप्शन दे दिया ए बी सी डी और यहाँ एक्स की वैल्यू रख दी फाइव, वाई की वैल्यू रख दी थ्री, एक्स की वैल्यू रख दी फाइव, वाई को रख दी माइनस टू, एक्स को रख दी जीरो, वाई को रख दी वन, एक्स को रख दी फोर, वाई को रख दी सेवन। तो आप क्या करेंगे, आप दोनों इक्वेशंस को सॉल्व नहीं करेंगे, इन वैल्यूज को इन इक्वेशन में रखेंगे और सेटिस्फाई कर देंगे। ठीक है, सेटिस्फाई बोले तो अगर मैं x को फाइव और y को माइनस टू रखता हूं तो x को फाइव रखेंगे तो ये फिफ्टीन हो जाएगा और y को माइनस टू रखेंगे तो माइनस का फोर हो जाएगा, ये इलेवन हो गया। एक से नहीं काम चलेगा, यहां भी x को रखेंगे, x को रखेंगे फाइव, ये टेन हो जाएगा और y को रखेंगे माइनस टू तो माइनस का फोर हो जाएगा, सॉरी माइनस का सिक्स हो जाएगा, ये फोर आ गया। अब चूंकि ये वाला जो पार्ट है इसकी वैल्यूज इन दोनों इक्वेशंस को सेटिस्फाई कर रही थी तो हम कहेंगे कि दिस इज द सोल्यूशन। समझ में आ रही बात? ठीक है, तो ये तरीका होता है। अब वहां नहीं सॉल्व करना आपको, वहां पर आपको केवल चेक करना है। लेकिन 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 ये ध्यान रखिएगा कि दोनों सॉल्व हो जाएं, जरा समझिएगा, जरा नोट करिए, फिर हम बात करते हैं। पहले इसे नोट करिए, फिर हम इसको आपको कंफ्यूज करते हैं। नींद आ रही है? ये, ये तभी आता है ना कि जब हमारे इंटरनल ऑर्गन काम नहीं करना चाहते हैं, रेस्ट करना चाहते हैं, तो there is a deficiency of oxygen, that's why we inhale the oxygen from the medium. हाँ, तो ये नहीं होना चाहिए ना। हाँ, नोट करिए, फिर हम आपको थोड़ा कंफ्यूज करते हैं। तो कंफ्यूज करें आपको हम? अच्छा, मैं कंफ्यूज कर रहा हूं, जरा सुनिए ध्यान से दोनों लोग। हमने आपको एक क्वेश्चन यही दे दिया, ठीक है, हमने एक क्वेश्चन आपको दिया ऐसा, ये जो दूसरा इक्वेशन था ना, ये हमने आपको दिया, अ, थ्री नाइन एक्स और सिक्स वाई दिया, ठीक है। अब आपने क्या किया, आप बहुत जल्दी में थे, आपने इस x और y की वैल्यू उठाई और इसको सेटिस्फाई कर दिया। अब बताइए x y सेटिस्फाई हो रही नहीं हो रही है?
नहीं, पहले आप इसकी बात करिए, ये सेटिस्फाई हो रही ना हो रही है? आप बहुत जल्दी में थे, आपने फर्स्ट से सेटिस्फाई करा दिया, आपने कहा वो इट इज सोल्यूशन, लेकिन पहले तो आपको चेक करना पड़ेगा ना कि इधर the these two equations are consistent और not, they are intersecting और नॉट। तो सबसे पहला तरीका हमने क्या बताया था कि आप इनके coefficients को निकाल, थ्री अपान नाइन निकालिए, टू अपान सिक्स निकालिए। अब आपको दिख रहा है कि, कि ये वन अपान थ्री आ रहा है, ये वन अपान थ्री आ रहा है, तो दोनों इक्वल थे और इलेवन अपान फोर इसके इक्वल नहीं था, तो दोनों इक्वेशंस कैसे थे? इनकंसिस्टेंट थे, एक दूसरे की हेल्प नहीं कर रहे थे। They are parallel line, they will never intersect. जबकि ये वैल्यू आपकी फर्स्ट इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रही थी। ये भी हो सकता है कि अगर मान लिया यहां पर सिक्स लिखा होता तो आप देखिए ये जरा सी वाला पार्ट देखिए, सी वाला पार्ट आपका इसको सेटिस्फाई कर रहा है नहीं कर रहा है। तो ये ध्यान रखिएगा कि आपने फर्स्ट से एक इक्वेशन सेटिस्फाई कराने से काम नहीं चलेगा, या इधर you check both the equations, and बेहतर ये होगा कि आप पहले ये चेक कर लें कि ये आपका सही है या नहीं है, ठीक है। तो ये अच्छा, अगर मैं इक्वेशन ऐसे लिखता हूं, मैं एक इक्वेशन लिख रहा हूं, देखिए लिखा है आपका वन अपान टू एक्स, एक एग्जाम्पल है, one upon two x minus one upon y is equal to minus one and one upon x plus one upon two y is equal to eight. और कंडीशन दी है कि x and y, x and y both are not equal to zero. ये कंडीशन अक्सर हर जगह दी हुई होगी। कब? जब कभी कोई वेरिएबल डिनोमिनेटर में लिखा होगा तो ये ऐसी वैल्यू आपको देंगे कि वो नीचे वाली चीज जीरो ना हो जाए। क्या यह लीनियर इक्वेशन है? क्या ये लीनियर इक्वेशन है? ये लीनियर नहीं है। क्यों? एक्चुअली अगर मैं इसको ऊपर, ऊपर ले जाऊं तो <clears throat> ये एक्स इनवर्स हो जाएगा, या मैं अगर एलसीएम ले लूं तो एलसीएम लेने से ये एक्स इंटू वाई आ जाएगा, ठीक है। और जब दो वेरिएबल का मल्टीप्लाई होता है, देखिए ध्यान से, तो दोनों की पावर को प्लस करके काउंट किया जाता है। अगर मैं कहूं बताओ इस इक्वेशन की डिग्री क्या है, तो क्या बताएंगे आप?
है ना, ध्यान रखिएगा, सुन लीजिए, नहीं नहीं नहीं, <clears throat> हाँ टू आएगी, टू आएगी, टू आएगी, राइट। देखो ध्यान से, डिग्री का तरीका समझिएगा। अगर एक्स वाई जेड किसी में कोई इक्वेशन लिखी हुई है, ठीक है, तो आप उनकी पावर जब मल्टीप्लाई होगा ना, पावर को ऐड करके देखेंगे। अगर मैं एलसीएम ले लेता हूं यहां पर, तो आएगा y minus two x is equal to minus two x y. तो देखिए यहां मल्टीप्लाई में आ गया ना, तो x की डिग्री वन, y की डिग्री वन, तो डिग्री टू लिखी जाएगी। तो एक तो ये लीनियर इक्वेशन नहीं है। तो अगर मैं आपसे कहूं कि सॉल्व करिए, केवल सॉल्व करिए बोला हमने, तो आपकी मर्जी है, आप सिंपली सॉल्व कर दीजिए। भाई आप सिंपल सी बात है, इसको हम क्या कर दें कि दोनों इक्वल हो जाए, इसको या इसको कुछ किसी को। अगर मैं इस वाले इक्वेशन को वन अपान टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो यहां क्या हो जाएगा, वन अपान टू वाई हो जाएगा और ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। या इस वाले को वन अपान टू कर दो तो ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो इसको वन अपान टू से मल्टीप्लाई कर दो, ये क्या बन जाएगा, one upon four x minus one upon two y is equal to minus one upon two. और सेकेंड इक्वेशन ऑलरेडी ये लिखा हुआ है एट। अब बताइए दोनों इक्वेशंस में क्या चीज सेम है, one upon two y same है, दोनों के साइन अपोजिट हैं, तो दोनों को ऐड करने पर कैंसिल होंगे या सब्ट्रैक्ट करने पर कैंसिल होंगे, तो ऐड कर लीजिए उठा करके, तो ये ऐसे कैंसिल हो गया। ये क्या आएगा, one upon four x plus one upon x is equal to minus one upon two plus eight. अब ये जो एल्जेब्रिक कैलकुलेशन है ये आपको आना चाहिए। यहां पर एलसीएम क्या दिख रहा है आपको, फोर एक्स, तो यहां पर क्या आएगा, one plus four is equal to, यहां टू एलसीएम आएगा, माइनस वन प्लस सिक्सटीन, तो ये आ जाएगा five upon four x is equal to fifteen upon two, cross multiply कर दीजिए तो ये आएगा आपका sixty x is equal to ten, x की वैल्यू आएगी वन बाई सिक्स, एक्स निकल आया। और एक्स को उठाइए और इक्वेशन नंबर ये वन थी, वन में रख दो, putting x in equation one. देखो वन में क्या है, ये टू में रख दो, अच्छा लगेगा, टू में रख देते हैं। टू में वन बाई एक्स है तो ये हो जाएगा six plus one by two y is equal to eight, तो one by two y is equal to two हो जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो four y is equal to one, y की वैल्यू आ गई वन बाई फोर।
हाँ जरा समझिएगा, हमने आपको एग्जाम में एक क्वेश्चन दे दिया, हमने क्वेश्चन बोला कि change in, change into linear equation या solve the following linear equation. क्या ये भाई साहब लीनियर इक्वेशन है? हमने या हमने बोल दिया change into linear equation and solve it. आपका थोड़ा नेट वीक क्या दिखाई पड़ रहा है, अब आ रही है आवाज? हाँ, एक्चुअली में होता क्या है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव चलती है रास्ते में, कहीं पर पार्टी करने लगती होंगी रास्ते वास्ते में, बड़े बड़े हिल से टकरा जाती होंगी, हो जाता है। सुनिए ध्यान से, मैंने आपको क्वेश्चन कंफ्यूज किया, अब आप कहेंगे कंफ्यूज ज़्यादा आप कर रहे हो आप, मैंने कर दिया। मैंने कहा change into linear equation then solve it. क्या ये लीनियर इक्वेशन है? आपने क्या किया, ये सॉल्व तो कर दिया, एक्स वाई की वैल्यू भी आ गई, हमने काट के जीरो कर दिया। अब क्या हुआ, लफड़ा क्या है, हमने कहा आपने लीनियर में चेंज ही नहीं किया था, तो अब क्या करेंगे, लीनियर में एक्स और वाई की डिग्री क्या होनी चाहिए, वन होनी चाहिए ना, ये तो वन बाई एक्स लिखा हुआ है। तो आपको करना क्या होगा, आप यहां पर एज्यूम्पशन करेंगे वन बाई एक्स को मैंने पी मान लिया और वन बाई वाई को हमने क्यू मान लिया, तो ये क्वेश्चन बन गया x p by two plus sorry minus y is equal to minus one, क्या लिख रहा हूं भाई, माइनस क्यू, और ये हो गया आपका p plus q by two is equal to eight. अब ये दोनों इक्वेशंस अगर देखे जाएं, ये इक्वेशन वन टू था, ये इक्वेशन थ्री फोर बन गया। अगर मैं आपसे कहूं ये जो दोनों इक्वेशंस हैं इसमें वेरिएबल कौन है, इन पी क्यू और की डिग्री क्या है, अब तो लीनियर हो गया ना, तो यानी हमने किया क्या है, इनको हमने लीनियर में रिड्यूस कर दिया है, चेंज कर दिया है, फिर सॉल्व किया है, फिर वैल्यू रखी है। तो आप कहेंगे क्या पहला वाला मेथड गलत था? नहीं, गलत नहीं था, लेकिन अगर मैं आपसे कह रहा हूं चेंज इनटू लीनियर इक्वेशन, तो आपको चेंज करना पड़ेगा। जैसे आपको मैथमेटिक्स में एक बताया गया बॉडमास, याद है ना? अब आपसे मैं कह रहा हूं कि अप्लाई बॉडमास, और हमने प्लस भी उसमें लगा दिया, माइनस भी लगा दिया। जैसे हमने कहा two minus three plus four minus seven plus eight, आप चाहो तो टू माइनस थ्री कर सकते हो, आपने टू माइनस थ्री कर दिया, जो आया प्लस फोर कर दिया, जो आया माइनस सेवन कर दिया, जो आया प्लस एट कर दिया, आंसर सेम आएगा, हमने काट दिया उसको। क्यों? क्योंकि बॉडमास क्या कहता है, पहले आप इसको ऐड करिए, जब रिजल्ट जो आ जाए तब सब्ट्रैक्ट करिए, पहले आपको एडिशन करना पड़ेगा, ठीक है।
तो उस प्रकार से यहाँ पर अगर मैं आपसे कह रहा हूं कि चेंज इनटू लीनियर इक्वेशन, तो चेंज करना पड़ेगा, इसके बाद आप उसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। अच्छा, एक आध क्वेश्चन और डिस्कस करते हैं जो कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस कभी-कभी आ जाते हैं। जैसे मान लिया, मैं एक एग्जांपल लेता हूं, इसके कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लीजिएगा, कंपटीशन में कोई दिक्कत नहीं होती है, उसमें तो आप वैल्यूज से सेटिस्फाई करके देख लेते हो, काम चल जाता है। देखिए जैसे एक क्वेश्चन आ गया one by two, one by two, two x plus three y, two x plus three y plus twelve by seven, twelve by seven, three x minus two y is equal to one by two. ये पहला इक्वेशन आया। और इसके बाद है seven upon two x plus three y plus four upon three x minus two y is equal to two. और हमने कहा इन दोनों को सॉल्व करिए। क्या ये लीनियर इक्वेशंस हैं? हम सॉल्व कर सकते हैं पहले वाले मेथड, ऐसा नहीं है। हम क्या करेंगे, देखो ये पूरी चीज सेम दिख रही है आपको, और अगर मैं <clears throat> इसमें टू से डिवाइड, सॉरी इसमें सेवन नहीं, इसमें सेवन से मल्टीप्लाई कर दूं, इसमें टू से डिवाइड कर दूं, चलेगा ना भाई। इसमें टू से मल्टी, सेवन से मल्टीप्लाई कर दें तो यहाँ सेवन बाई टू आ जाएगा, इसमें टू से डिवाइड कर दें यहाँ one by seven by two आ जाएगा, काट सकते हैं। लेकिन ये लीनियर इक्वेशंस नहीं होंगे, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशंस होंगे। तो आप क्या करेंगे यहाँ पर, एजम्पशन क्या मानेंगे आप, let one by two x plus three y को आप मान लीजिए पी, कुछ भी मान लीजिए आपकी मर्जी, और one by three x minus two y को मान लीजिए आप क्यू। तो ये बन जाएगा p by two plus twelve by seven q is equal to one by two. एक काम कर सकते हैं आप, ये जो पी बाई टू ऐसा लफड़ा है ना, इसको आप थोड़ा एलसीएम लेके सॉल्व कर सकते हैं। इसमें सेवन एलसीएम लेके सॉल्व कर सकते हैं। क्या हो जाएगा ये seven p plus twenty four q और अपान जो फोर्टीन आएगा उधर ट्रांसफर कर देंगे तो टू सेवन ज़ा फोर्टीन, तो seven p plus twenty four q is equal to seven. ये यही क्वेश्चन नंबर थ्री आएगा। यहां रखेंगे क्या आएगा, seven p plus four q is equal to two. अब आप इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करिए और दोनों को सॉल्व करके आप पी और क्यू की वैल्यू निकालिए। आपको एक चीज़ तो बड़ा सही लिखा है ना, हाँ सही तो लिखा है, अच्छा एलसीएम ले लिया हमने, ठीक है।
सॉल्व देखिए अब चूंकि p का कोएफिशिएंट सेम मिल रहा है आपको, पता नहीं, हाँ अच्छी बात है, कभी कभी ओरली आ जाता है। जैसे आपने <clears throat> पेपर किया, पापा ने कहा कितनी कॉपी भरी, बोले एक भी नहीं, ओरली हो गया सब, तो लिखना पड़ेगा ना आपको। हाँ ठीक है, हमको नहीं मालूम क्यू क्या है, हाँ शायद लिखा है वन बाई फोर। चलिए क्यू आपका वन बाई फोर आ गया। क्यू मतलब, क्यू मतलब है आपका one upon three x minus two y is equal to one by four, तो ये आ जाएगा आपका three x minus two y is equal to four. ये क्वेश्चन फिफ्थ बना। पी कितना आएगा? बाई फोर, वन बाई सेवन। ये मुझे ओनली आ गया, इसको वन बाई फोर रखा, ये वन बचा, वन को उधर ले गए, वन आएगा, सेवन कर दिया। अरे वाह, ये हमको ओनली आ गया। P one by seven, P बोले तो one by two x plus three y is equal to one by seven, तो आपका two x plus three y is equal to seven. अब ये दोनों इक्वेशंस भी सॉल्व करने पड़ेंगे आपको, फिफ्थ और सिक्स, तब एक्स और वाई की वैल्यू निकलेगी। नोट किया? अब मैंने क्वेश्चन चेंज कर दिया, ये हम सॉल्व नहीं कर रहे हैं। You solve fifth and six equation and find the value of x and y. हाँ, अगर कहीं पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, एमसीक्यूज हैं, तो आप वहाँ वैल्यू रख के सेटिस्फाई कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा वो वैल्यू दोनों को सेटिस्फाई करनी चाहिए, किसी एक पे चक्कर पढ़ करके गड़बड़ न कर देना। देखिए, अगर मैं इक्वेशंस को <clears throat> थोड़ा चेंज कर देता हूँ, मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, eight x minus three y, एक एग्जाम्पल है, eight x minus three y is equal to five x y, five x y, ये पहला इक्वेशन है। और six x minus five y, six x minus five y is equal to minus two x y. पहले ये बता दो ये कितने डिग्री का इक्वेशन है? टू डिग्री का है, क्योंकि डिग्री में एक्स और वाई का जो मल्टीप्लाई है। अब इसे कैसे सॉल्व किया जाए, पहले दिमाग लगाइए, फिर हम बात करते हैं इसको सॉल्व कैसे करें।
देखिए अगर हम x के कोफिशिएंट को इक्वेट कर दें और इसको सिंपली सॉल्व कर दें तब भी वैल्यू आ जाएगी, वैल्यू तो आ जाएगी। उसका कारण जानते हो, इधर देखिए, इधर जब x को आप कट, कट करोगे ना तो यहाँ पर y आएगा, है ना, और यहाँ पर xy आएगा और y y कैंसिल हो जाएगा और x की वैल्यू निकल आएगी, निकल आएगा। लेकिन ये लीनियर इक्वेशन नहीं है, इनको पहले लीनियर के फॉर्म में रिड्यूस करिए फिर सॉल्व करिए। तो कैसे रिड्यूस करेंगे? ये गड़बड़ कर रहा है यहाँ पर एक्स वाई, गड़बड़ कौन कर रहा है, गड़बड़ कौन कर रहा है? तो गड़बड़ कर रहा है उसको हटाओ ना वहाँ से। ये कैसे हटेगा, ये यहाँ से हटेंगे कैसे, क्या कर दें यहाँ से हट जाएँ, ये माइनस कर दें कि डि-, कि डिवाइड कर दें? नहीं नहीं, वो तो देखिए, वो तो आप सिंपली सॉल्व कर सकते हैं, वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हमने क्या कहा, आप सिंपली इसके कोफिशिएंट को इक्वेट कर सकते हैं। हमने कहा ये एक्स वाई गायब करो यहाँ से, आपको ये लीनियर इक्वेशन में कन्वर्ट करना है, उसको रिड्यूस करिए पहले आप। तो आपने कहा भाई यहाँ से इसको गायब कर दो तो इसको डिवाइड कर दो, तो dividing equation one and two by x y, क्योंकि मैं यहाँ से इसको गायब कर रहा हूँ। तो देखिए जब डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, यहाँ पर एट एक्स के नीचे एक्स वाई आएगा, माइनस थ्री वाई के नीचे एक्स वाई आएगा, यहाँ पर फाइव एक्स वाई के नीचे एक्स वाई आएगा। तो यही क्वेश्चन बन जाएगा eight upon y minus three upon x is equal to five. यहाँ से गायब हो गया थर्ड इक्वेशन। जब यहाँ गायब करेंगे तो आएगा six upon y minus five upon x is equal to minus का टू। ये इक्वेशन आया। क्या अब लीनियर है? अभी फिर गड़बड़ हो गया। तो अब जैसा कि पीछे बताया गया है कि आप वन बाई एक्स को पी मान लीजिए और वन बाई वाई को क्यू मान लीजिए, तो ये क्वेश्चन हो जाएगा एट, वन बाई एक्स को पी माना है तो आएगा eight q minus three p is equal to five, ये आएगा six q minus five p is equal to minus two. ये इक्वेशन फाइव और सिक्स आए। ये लीनियर साहब हैं, इन दोनों साहबों को आपको सम्मान के साथ सॉल्व करना है।
बता दीजिएगा सॉल्व हो जाए। देखिए मैंने ये नहीं कहा कि आप इसको ये सॉल्व नहीं कर सकते आप, ऐसा नहीं, इसको सॉल्व कर सकते हैं, ऐसा नहीं है भाई। अगर आपसे केवल कहा जाए सॉल्व द इक्वेशन, लीनियर नहीं बोला उन्होंने, तो आपको लीनियर में चेंज करने की जरूरत नहीं है। कभी-कभी क्या होता है, एग्जामिनर कह देता है सॉल्व द लीनियर इक्वेशन। अब देखो उसने कहा लीनियर इक्वेशन, दादा हमें सुनिए ध्यान से, उसने कहा लीनियर इक्वेशन और इक्वेशन दे दिया ऐसा, तो आप कहेंगे साहब ये तो लीनियर है नहीं। तो पहले आपको उस इक्वेशन को लीनियर के टर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा, जो कि यहां पर हुआ है। ये जो आपके फाइव और सिक्स आए तब सॉल्व करेंगे। लीनियर बोला ना उसने, अगर आपने सिंपली सॉल्व कर दिया तो वैसे तो नंबर मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं, गलत नहीं है ये, लेकिन वो उसने ऑब्जेक्ट कर दिया कि हमने लीनियर वर्ड किया था, दे आर नॉट लीनियर, तो you have to reduce in the form of linear equation. ये हो सकता है कभी-कभी, ठीक है।